क्या आपने कभी कढ़ी को बॉईल करके पकाया है? नहीं पकाया? तो चलें आज की फिर वीडियो आपके लिए है, आपके लिए स्पेशल लेके आई हूँ। आपने वीडियो को एंड तक देखना है बिना स्किप किए। बहुत ही टेस्टफुल कढ़ी है अल्हम्दुलिल्लाह। एक बार मेरे हाथ की जो कढ़ी खाता है वो बार बार कहता है हमें खाने को मिल जाए। टेस्टफुल और सिंपल तरीके से मैं आज आपको बनाना सिखाऊंगी, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, लाइक और शेयर कर देना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना है अगर आप चैनल पर नए हैं।
ज़्यादा से ज़्यादा।
और जिन लोगों ने कर रखा है उनका ढेर सारा thanks. हमने जी लेना है अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और प्याज। ये सब चीज़ें आप अपने टेस्ट के मुताबिक या अपनी कढ़ी के हिसाब से ले सकते हैं। और उसके बाद जी मैंने बेसन लिया है एक कटोरी भर के, और ज़ीरा वन टीस्पून, कुटी हुई लाल मिर्च वन टीस्पून, वन टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर वन टीस्पून हमने हल्दी लेनी है और वन टीस्पून ही नमक लेना है और वन टीस्पून हमने लेना है खुश्क धनिया। तो इन सब चीज़ों को हमने ब्लेंडर के जार में डाल के पीस लेना है, ठीक है। वन बाय वन डालेंगे और इसको अच्छे से हमने इसका पेस्ट बना के थोड़ा सा पानी डाल के अच्छा सा इसका पेस्ट बना लेना है, इसको पीस लेना है। तो पीसने के बाद इसका बहुत ही अच्छा मिक्सचर जो है वो तैयार हो जाएगा। ये जो मसाले मेरे पास हैं ये भी मैं इसके अंदर डाल लूँगी। तो मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और ये मेरे पास नॉर्मल कढ़ी थी, बहुत ज़्यादा नहीं थी, लेकिन आप अपने हिसाब से ही डालिएगा, ठीक है। तो इसको मैंने थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। जब ये अच्छा सा पेस्ट तैयार हो जाएगा फिर हमने इसके अंदर कटोरी जो भर के मैंने बेसन की रखी हुई थी ये डाल देनी है। तो अगर कटोरी को आप मुट्ठी से नापेंगे तो ये दो मुट्ठियाँ भर भर के हैं और हाफ़ के जी मैंने दही लिया है। तो दही के साथ मैं कढ़ी आपको आज बनाने सिखाऊंगी। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में मैं आपको चाटी की लस्सी के साथ भी कढ़ी बनाना सिखाऊंगी, बहुत ही मज़े की बनती है। तो ये देखें जी, इसको मैंने ब्लेंड कर लिया है। तो ब्लेंड जो है वो अच्छे से हो गया, बिल्कुल बेसन और सारा हमारा मसाला मैश हो चुका है। तो सरसों के ऑयल में हमने ये कढ़ी बनानी है, ठीक है। अगर आज तक आपने कभी पहले नहीं खाई तो एक दफ़ा मेरे कहने पे ज़रूर बनाइएगा। तो इसके अंदर जी वन टीस्पून मैंने मोटे वाला मेथी दाना जो होता है, जिसको पंजाबी में मेथरे बोला जाता है, मेथरे इसमें डाल देने हैं। और मेथरे डालने के बाद हमने इसको बिल्कुल ब्लैक सा कलर कर लेना है ताकि उससे गुडनेस और खुशबू टेस्ट उसके अंदर आ जाए और बीज हमने निकाल लेने हैं सारे। फिर हमने ये जो जग वाला मिक्सचर है ना, वे ये उठा के हम कढ़ाई के अंदर डाल देना है और इसको हमने चम्मच चमचे की मदद से अच्छे से पकाना है, हिलाना है ताकि ये हमारी कढ़ी जो है ना वो फटे ना। तो चमचा जो है ना इसकी मदद से बार बार इसको हिलाने का मकसद यही होता है कि दही और मसाले जब पकते हैं चूल्हे की हीट पे तो वो फट जाता है दही। अगर हम प्रॉपर चमचा हिलाएंगे तो कढ़ी इक्वल पकती रहेगी। बेसन इसके अंदर डाला है तो ये कभी भी कढ़ी हमारी फटेगी नहीं, ठीक है। ये एक सीक्रेट टिप है जो हर किसी को नहीं पता होती। आप इसकी शक्ल रंगत देख सकते हैं कि कितनी क्रीमी कंसिस्टेंसी में क्रीमी कढ़ी जो है वो बन रही है। तो अब ये देखिए इसको बॉयल आना शुरू हो चुका है। तो अब हमने बॉयल आने के बाद दो बड़े जग, जि, जिस जग में हमने मसाला ग्राइंड किया था ना, उसी जग के साथ मैंने नाप के दो जग पानी के डाल दिए हैं।
ठीक है। तो अब ये तकरीबन एक जग जब पक के कम रह जाएगा ना, तकरीबन दो दो जग जितनी कढ़ी हमारे पास पक के रह जाएगी, तो फिर हमने पकौड़े बना के तो इसके अंदर डालने हैं। तो पकौड़े जो हैं उसकी Recipe मैंने नहीं दी, बहुत ज़्यादा वीडियो लंबी हो जानी थी, फिर आप लोग बोर हो जाते हैं। तो अगर आपको पकौड़ों की Recipe चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगी, मैं इसकी Recipe दे चुकी हूँ, आप वहाँ से पकौड़ों की Recipe देखें और कढ़ी बना लें। हमने लेना है जी एक कप ऑयल, उसके अंदर हाफ़ टी स्पून ज़ीरा ऐड कर देंगे और दो से तीन हरी मिर्चें डाल के इसका बहुत ही अच्छा सा तड़का तैयार कर लेंगे और तड़का जो है इसके ऊपर कढ़ी के ऊपर लगा देंगे। तो कढ़ी जो है ना वो बिल्कुल हमारी पक के रेडी हो चुकी थी, आपके सामने है। कढ़ाई माशाल्लाह भरी हुई थी तो आधी कढ़ाई रह गई थी। तो जब तड़का हमने लगा लेना है उसके बाद ही हमने पकौड़े ऐड करने हैं। अगर पहले पकौड़े डाल देंगे तो वो बिल्कुल हमारे ना पक के गल सी जाएंगे, वो उतना टेस्टफुल नहीं मज़ेदार की कढ़ी लगती। तो बिल्कुल हमने एंड पे आके ही कढ़ी के अंदर पकौड़े डालने हैं। तो आप इसको इंशाल्लाह जब बनाएंगे अपने घर में तो ख़ुद ही अंदाज़ा लगाएंगे। मैं अपनी बनाई हुई चीज़ की तारीफ़ नहीं करूँगी। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें, आप ईद पे बनाएं अपने मेहमानों को, मेरे कहने पे सिर्फ़ एक दफ़ा, तो इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो ऑयल में तो हर कोई कढ़ी बनाता है, लेकिन सरसों के तेल में कोई कोई बनाता है। तो यकीन करें इसमें बिल्कुल भी हींक नहीं आती और ना ही कोई बंदा पहचान ही नहीं सकेगा कि आपने ये सरसों के ऑयल में कढ़ी बनाई है। माशाल्लाह बहुत टेस्टफुल बनती है। तो आप इसको बनाएं, ट्राई करें, मुझे फीडबैक दें। बकाया मेरी recipes जो हैं उसका मैं लिंक दे दूँगी, आप उसको भी चेकआउट करें।
बहुत खुशी होती है जब आप मेरी बनाई हुई recipes को पसंद करते हैं तो आप अच्छा फीडबैक देते हैं। मिलती हूँ दोबारा नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।